ओम शांति।
स्कॉलरशिप लेने के लिए सर्विसेबल बन बहुतों का कल्याण करना है। माना हमें मेडल्स तभी मिलेंगे अगर हम कुछ करेंगे। अगर हम कुछ करेंगे ही नहीं तो मेडल क्यों मिलेंगे? अगर आप सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में ही सोचते हो, अपने बारे में, माना मेरा पेट भर जाए, किसी को मिले ना मिले, अपने बारे में ही सोचते हो, अपने बारे में खाने पीने अपने बारे में सोचते हो, तो माना आप विश्व कल्याणकारी नहीं बन सकते हो और ना ही आप स्कॉलरशिप ले सकते हो, क्योंकि आप दूसरे के बारे में नहीं सोचते हो। तो आप विश्व कल्याण के कार्य में बाप के साथ भागीदार नहीं बन पाओगे। क्लियर? अगर स्कॉलरशिप लेनी है तो सर्विसेबल बन बहुतों का कल्याण करना है, बाप का प्रिय बनना है। अब Baba को कौन प्यारे लगते हैं, ये भी Baba ने Murli में बताया। कौन प्यारे लगते हैं? सर्विस करने वाले ना। तो सर्विस कौन करते हैं? जो ज्ञान योग में खुद चलते हैं। जो खुद चलते हैं वो दूसरों को चलाते हैं। तो अगर जो खुद नहीं चलते वो दूसरों को चलाते भी नहीं है। तो हमें Baba का प्रिय बनना है। कोई भी प्यारा तभी लगता है जो कहना मानता है। अब Baba हमें कहना मनवाने के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि हम घड़ी-घड़ी भूल जाते हैं कि बुलाया किस लिए है, क्या कहा था। इसीलिए आज की Murli में भी Baba ने कहा, आपने बुलाया था पति से पावन बनाकर पावन दुनिया में ले चलो। तो मैंने कहा था मैं आऊंगा, मैंने ये नहीं कहा कि तुम इस शरीर के साथ अमर हो जाओगे, शरीर को तो छोड़ना पड़ेगा ना। अब तुमने कहा ये गंदी दुनिया है, ये पराई दुनिया है, ये पतित शरीर है, तो पतित शरीर तो तुम्हें यहीं छोड़ना पड़ेगा ना, तो कहना मानना पड़े। तो बाप का प्रिय तभी बनोगे जब बाप का कहना नेचुरल मानने लगोगे। टीचर बन बहुतों को रास्ता बताना है। अब टीच वही कर सकता है जो खुद को टीच करना जानता है, जिसे खुद समझ आ जाती है वही दूसरों को पढ़ा सकता है। ओके?
ओम शांति।